अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आज जुम्मे के दिन Kokapet का एक जो विलेज है उसके अंदर मौला का पहाड़ बोलकर एक वक्फ़ प्रॉपर्टी है और ये वक्फ़ प्रॉपर्टी Kokapet विलेज में आती है, गंडीपेट मंडल में अंदर। तो यहाँ पर मैं आने की वजह ये है, एक सोशल मीडिया पे एक आर्टिकल वायरल वायरल हो रहा था जिसके अंदर ये बात बताई जा रही थी कि ग्रेवयार्ड की जो लैंड है, ख़ब्रिस्तान की लैंड है, एक 5 star Hotel को दे दी गई है लीज़ के ऊपर। तो मैं जब यहाँ पर आया और यहाँ के कुछ मुकामी लोगों से मिलकर मैं जानने की कोशिश करा कि ये बात कितनी सच है, तो यकीन मानिए जब मैं यहाँ पर यहाँ पर आया तो यहाँ के अतराफ़ में जो वक्फ़ प्रॉपर्टी जो ख़ब्रिस्तान है उसके अतराफ़ इतने बड़े बड़े जो है ना मंजिल के इमारतें हैं जो करोड़ों की जो करोड़ों की प्रॉपर्टियाँ हैं। अगर आप यहाँ पर अगर ज़मीन लेंगे तो मैं समझता हूँ लाखों रुपए की है, लाखों करोड़ों की है। तो मैं यहाँ पर मौला के पहाड़ पे हूँ इस वक्त और मैं इस वक्त बिल्कुल इस ख़ब्रिस्तान के बीचों बीच जो पहाड़ है उस पहाड़ के ऊपर हूँ और इस तरफ तेरह सौ गज़ और इस तरफ सत्रह सौ गज़, तो ये पूरी मिला के एक एकड़ की ज़मीन है। तो यहाँ के वक्फ़ के जो ज़िम्मेदार है, जो हमारे सलीम साहब जो चेयरमैन हैं, तो उन्होंने जो बीच की जगह को छोड़कर अतराफ़ जो आजू या बाजू उसके पास जो है ना ज़मीन को लेवल कर कर कोई 5 star Hotel को ये जगह लीज़ पर दे दी। और मुझे मालूम हो रहा है कि एक साल आ, कुछ पचास हज़ार रुपये के बात कर कर कुछ अग्रीमेंट कर कर सालाना पचास हज़ार रुपये की बात कर कर उनको लीज़ कर दी गई है। तो मुझे बताकर जो है ना बताते हुए बहुत शर्म आ रही है कि हमारे माशरे में हमारे जो मोमिन भाई हो या हमारे पर्दा नशीन, हमारे माँ और बहनें जो हमारे किराए के लिए रोडों पे आतर बतर है, घर नहीं है, आप उनका नहीं सोचकर आज आप होटलों को जो 5 star Hotel जिसके अंदर शराब भी बिकती है, नंगा नाच होता है, तो ऐसी जो वक्फ प्रॉपर्टी के ऊपर ऐसे गंदे इमारतें जो आप परमिशन देकर उनको तैयार करने की जो आप जिद्दोजहद कर रहे हैं, तो याद रखो ये चीज़ आपकी नाकामयाब होने वाली है जब तक हम जैसे नौजवान ज़िंदा है। लॉकडाउन के अंदर जो जिसका जो है ना मौता हो जा रही थी, जिसको ख़ब्रिस्तान लेकर जा, जा, जाया जा रहा था तदफीन के लिए, उसको वहाँ पर जगह नहीं मिल रही थी लॉकडाउन के अंदर, ख़ब्रिस्तान के अंदर जगह नहीं मिल रही थी। तो आप इस ख़ब्रिस्तान की जगह एक 5 star Hotel को जब आप देने की बात कर रहे हो, क्या बुनियाद के ऊपर?
अगर आप यही जगह अगर 50-50 गज पुराने शहर हमारे माँ और बहनें जो किराया नहीं दे सकती, भीख मांग रही है रोडों के ऊपर, अगर उस माँ और बहनों को अगर एक 50-50 गज का अगर एक हिस्सा दिया जाता यही ज़मीन के अंदर, तो याद रखो मेरे भाई, किसी को हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है हमारी उम्मत में, ना हमारी कौम में किसी को ज़रूरत नहीं है। आज हमारी माँ और बहनें घर का किराया के लिए भीख मांग रही है, तो हमारे जो रहबर, जो ज़मीनों के जो रहबर है, हमारे वक्फ प्रॉपर्टी के जो ज़िम्मेदारान है, वो ऐसी गैर ज़िम्मेदाराना हरकत कैसे करते हैं? बताते हुए बहुत अफसोस होता है कि हमारे माशरे में इतनी जो है ना परेशानियां हैं, इतनी तकलीफ़ है, इतनी गुर्बत है, हर वो चीज़ हमारे कौम में है, मगर हमारी कौम के जो रहबर है, जो हमारे ये ज़मीन की जो हिफाजत करने का जो ज़िम्मा दिया गया है, अगर वो ज़िम्मा अगर ऐसे निभाएंगे तो हम जैसे नौजवान ये ज़बान से गैर ज़रूरी चीज़ें बोल देनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ से एक मुतालबा करता हूँ जो हमारे वक्फ बोर्ड के जो चेयरमैन हैं सलीम साहब से, आप ऐसी गैर ज़िम्मेदाराना हरकत ना करें, क्योंकि हमारे कौम के अंदर इतनी तकलीफ़ है, इतनी परेशानियां हैं। हाँ, आज हमारे छोटे छोटे बच्चे स्कूल को नहीं जा सकते, क्यों? गुर्बत, जिम्मेदारियां, परेशानियां। ये वक्फ प्रॉपर्टी किसको काम में आएगी? अगर हमको काम में नहीं आएगी तो किसको काम में आएगी? ऐसे 5 star Hotel जो नंगा नाच, शराबे पिलाते हैं, हाँ, गंदे गंदे म्यूजिक्स लगते हैं, अतराफ में बीच में Khabrastan को छोड़ दिया गया बस एक नाम के लिए। आप तो बोलते हैं कि मैं वो मैं वक्फ बोर्ड का पानी भी नहीं पीता, तो पानी नहीं पीते तो पीछे से ये खा जा रहे क्या आप? तो ये मेरा सवाल है आपसे। तो मैं आपसे एक अदबाना गुजारिश कर रहा हूँ सलीम साहब से, मैं कभी भी आपके ख़िलाफ़ कभी नहीं बोला, मगर आज मुझे मजबूरन बोलना पड़ रहा है, क्योंकि ये वक्फ प्रॉपर्टी है और इस ज़मीन के ऊपर या तो इस मोहल्ले में जो मुसलमान है उनको आप कुछ यहाँ पर बना के दीजिए, या आपके नज़र में अगर कोई पुराने शहर में अगर कोई है तो उनको यहाँ पर कुछ बनाकर मकान बना के दीजिए एक 50-50 गज की सूरत में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।